Hi welcome to my channel. इस वीडियो में हम सॉल्व करेंगे क्वेश्चन नंबर वन एक्सरसाइज 1.1 का NCERT book. Okay, using appropriate properties find minus two upon three multiplied by three three upon five plus five upon two minus three upon five multiplied by one by six. तो इसकी वैल्यू फाइंड करनी है अप्रोप्रिएट प्रॉपर्टीज का यूज करके। तो कौन कौन प्रॉपर्टीज हैं जो यूज करेंगे हम? तो commutativity, associativity and distributivity. Okay, तो चलिए हम यहाँ पे यूज करते हैं और सॉल्व करते हैं। तो हम लिख लेंगे यहाँ पर पहले वी हैव वी हैव हमारे पास है first minus two upon three multiplied by multiplied by three upon five plus five upon two minus three upon five multiplied by one upon six. Okay, तो हमें इसको सॉल्व करना है बाय यूजिंग प्रॉपर्टीज। तो ध्यान दीजिएगा, यहाँ पर पहले पहले हमें सोचना होगा कि कितने टर्म्स हैं इसमें। तो यहाँ पर देखिए, ये पूरा जो मिला करके है ना, ये एक टर्म है, मतलब जहाँ पे मल्टीप्लिकेशन यूज होगा उन सभी Rational Numbers को एक साथ मिला दीजिएगा, उसको बोलेगा एक टर्म है। और यहाँ से यहाँ तक में ये एक टर्म है और ये अकेले एक Rational Number है जो कि एक टर्म है। कैसे मैं पता किया कि ये तीन टर्म्स है केवल? क्योंकि ये जो प्लस है और माइनस है, मतलब एडिशन और सब्ट्रैक्शन के जो साइन होते हैं वही सेपरेट करते हैं टर्म्स को, ठीक है। तो ये एक टर्म हो गया, ये दूसरा टर्म हो गया, तीसरा टर्म हो गया, ठीक है। अब हम देखेंगे कि किसी टर्म में कौन से दो टर्म में कॉमन Rational Number मिल रहा है। देखिए यहाँ पर थ्री बाई फाइव यहाँ भी है इस, इस वाले में, और यहाँ भी थ्री बाई फाइव है, मतलब ये वाला टर्म और ये वाला टर्म, ये दोनों में एक कॉमन Rational Number मिल रहा है। इसलिए हम क्या करेंगे कि इन दोनों को पास में लाएंगे। तो पास में तभी ला सकते हैं जब हम यहाँ पर कम्यूटेटिव लॉ लगाएंगे। तो कम्यूटेटिव लॉ क्या कहता है? ये कहता है कि जब a प्लस बी हम हमारे पास दिया हो तो हम इसको लिख सकते हैं b प्लस ए, है कि नहीं? b plus a plus b दिया तो b प्लस ए लिख सकते हैं, मतलब कि हम b को यहाँ कर रहे हैं और a को यहाँ कर रहे हैं, यही कहने का मतलब है ना। तो यहाँ पर भी हम वही करेंगे। देखिए ये जो पूरा टर्म है उसको हम यहाँ लिखेंगे और ये जो फाइव अपॉइंट टू है उसको हम इसके प्लेस पर लिख देंगे, ठीक है, यही करने वाले हैं। तो चलिए, तो यहाँ पर लिखेंगे इक्वल टू ये minus minus two upon, okay minus two upon three multiplied by three upon five, और इसको हम लिखेंगे फिर पहले तो ये हो जाएगा minus three upon five multiplied by one upon six, फिर ये फाइव बाई टू को लिखेंगे तो plus five by two, okay. और यहाँ पर जो प्रॉपर्टी यूज हुई है उसको भी लिख देंगे, तो बाई कम्यूटेटिविटी, बाई कम्यूटेटिविटी, राइट। तो हमने यहाँ पर लिख दिया। अब यहाँ पर देखिए इस टर्म में और इस टर्म में एक कॉमन फैक्टर है, और पहली चीज कि यहाँ पर हम लगाएंगे associative property, मतलब यहाँ पर तीन टर्म है, हमको हमने क्या किया है कि इनको साइड बाय साइड लिख दिया है। अब ये जो पहला टर्म है और सेकेंड टर्म है, इन दोनों को एसोसिएट कर लेंगे। एसोसिएट करने का मतलब कि ब्रैकेट के अंदर लिख लेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर लगेगा एक्चुअली associative property, तो minus two upon three multiplied by three upon five minus three upon five multiplied by one upon six. तो ये पूरा कंप्लीट जो है एक में कर लिया हमने, और प्लस फाइव अपॉन टू को बाद में। तो ये जो हमने क्या किया अभी इस टर्म को इस टर्म को क्या किया, एसोसिएट कर लिया। तो यहाँ पर लिखेंगे कि बाई एसोसिएटिविटी, बाई एसोसिएटिविटी, ठीक है। तो हमने अब यहाँ पर एसोसिएट कर लिया, तो अब इसमें से कॉमन ले सकते हैं three by five, three by five, क्योंकि दोनों में ये कॉमन है, तो हम इसको बाहर निकाल लेते हैं थ्री बाई फाइव को। तो अब जो यहाँ बचेगा क्या बचेगा, माइनस टू अपान थ्री बचेगा, और ये माइनस साइन रहेगा यहाँ पे। उसके बाद से थ्री बाई फाइव यहाँ पे कॉमन हो चुका है, तो ये वन बाई सिक्स बचेगा, यहाँ पे लिखेंगे one upon six plus five upon two. अब देखिए यहाँ पे जो हमने कॉमन लिया है ये डिस्ट्रीब्यूटिव लॉ का प्रॉपर्टी है, ठीक है। तो हम यहाँ पे लिख देंगे सिंस, uh, बाई डिस्ट्रीब्यूटिविटी, ठीक है। डिस्ट्रीब्यूटिविटी लिख सकते हैं या फिर लिख सकते हैं distributive law, by distributive law, ठीक है। तो अब यहाँ पर क्या कर सकते हैं आप, अब यहाँ पर हमें एलसीएम लेकर के सॉल्व करना है बस। तो ये इसको तो ऐसे लिख देंगे three by five multiplied by, अब यहाँ पर जो भी लेंगे हम इसको ब्रैकेट में ले लेते हैं, यहाँ पर होगा सिक्स एलसीएम, तो थ्री से डिवाइड करेंगे टू आएगा, टू टू जो फोर, माइनस फोर हो जाएगा यहाँ पे, फिर माइनस सिक्स से डिवाइड करेंगे सिक्स में तो वन आएगा, वन इंटू वन वन ही रहेगा। ओके, तो इसको हम भी ब्रैकेट में लिखते हैं अभी फिलहाल में, plus five upon two. Okay, अब जो है इसको सॉल्व करते हैं और यहाँ पर लिखते हैं, तो ये हो जाएगा देखिए three upon five multiplied by ये हो जाएगा माइनस फाइव अपान सिक्स, तो इसको हम छोटे ब्रैकेट में लिखेंगे, ओके सिक्स और प्लस फाइव अपान टू, ठीक है। तो अब देखिए ध्यान से यहाँ पर ये फाइव वन फाइव और फाइव वन ये फाइव वन फाइव कैंसिल आउट हो गया है कि नहीं। जहां भी आपको दिखे ऐसे तो सॉल्व कर लेना चाहिए, मल्टीप्लिकेशन में ऊपर नीचे जो है न्यूमरेटर डिनोमिनेटर में कुछ कैंसिल आउट हो जाता है। देखिए थ्री वन जा थ्री और थ्री टू जा सिक्स, तो ये बहुत सिंपल हो गया। देखिए one multiplied by minus one is क्या होगा, माइनस वन होगा, माइनस वन अपन देखिए वन इंटू टू टू होगा, राइट। और प्लस फाइव बाई टू को ऐसे उतार देंगे, प्लस फाइव बाई टू। अब देखिए सिंपल लग रहा है कि नहीं। अब यहाँ पर जो है एलसीएम ले लेंगे हम टू, टू से डिवाइड करेंगे वन आएगा, माइनस वन ही रहेगा यहाँ पे। फिर टू से डिवाइड करेंगे टू में तो वन ही रहेगा और ये फाइव हो जाएगा प्लस फाइव। अब इसको सॉल्व करेंगे तो फाइव में माइनस वन जाएगा तो मिलेगा आपको फोर, और फोर अपान टू तो टू वन जा टू और टू टू जा फोर, मीन्स टू आपका आंसर आ जाएगा। This is your answer. तो आपको ये सारे प्रॉपर्टीज का यूज करना ही पड़ेगा। तो ये है पहला क्वेश्चन। अब जो है सेकंड पार्ट में करते हैं सेकंड क्वेश्चन। यदि आप ये भी देखना चाहते हैं तो नेक्स्ट पार्ट देख सकते हैं, नहीं तो आप ऐसे ही सॉल्व कर सकते हैं। वैसे मैं सॉल्व करूंगा। ओके, तब तक के लिए thank you so much for watching, और लाइक करना मत भूलिएगा और अपने दोस्तों को भी शेयर कर दीजिएगा। बाय, मिलते हैं आपको सेकंड पार्ट में।